अगर कोई लगष लेकर पढ़ रहे हो तो उसका एक निया में पूरी जिंदगी पढ़ते रहोगे तो भगवान की प्राक्ति नहीं है पर लगष लेकर पढ़ा है आसन से जिस भगवान की चाली सा पढ़ रहे हो उसकी मूर्ति या उसका फोटो आपके सामने होना चाहिए एक घीका दिया अगर हनुमान चालीसा पड़ रहे हो तो या तो घीका जिया दिलाओ वो भी गाय के घीका बेंस के घीका मत जिलाना हनुमान जी कभी प्रगट नहीं होंगे बेंस के घीका घीका दिया लगाईए अगर चालीसा का पाट कर रहे हो हनवान जी का और बहुत ज्यादा संकट है बहुत ज्यादा परिशानी है तो हनवान चालीसा का पाट करो तो तिली के तेल का दिया लग काली तिल के तेल का दिया तिल का तेल का दिया हनवान जी के सामने आसन विछा कर बहुत तकलीफ है तो तीन पाठ प्रति तिन करो और एक आसन से जितने समय नो बजे अगर आप बेटते हो पाठ करने तो नो बजे ही बेटना है कि 11 दिन प्रति दिन प्रत रोज करो एक पानी का लोटा कलश तांबे के जल अर्था तांबे का लोटा हो उस्क्रिक जो कलना हो उसमें जल भरकर एक सि का उसमें पठकर एक लोंग पठकर पलेट से ढrap कर रखड़ो और प्रति दिन बस पा character chu कर पाट करो बस वो सिक्का वो लोंग कलश में से निकाल लो जल का अच्छमन करो और जिस काम के लिए करा है वो जल उस प्रयोग में ले लो उस प्रयोग किसी से बात करने जाना है तो वो जल ली कर जाएगे कोई से हाथ मिलाना है तो वो सिक्का वो लोंग अपने हाथ में रखी अपने साथ रखी